आप देख रहे हैं एवन उशाराव वीडिया पर उनका जो भी इश्ध है वो काम्याब हो और उनकी शायरी में मजीद रोशनी पैदा हो पर जिस तरह से आपने जिन्दगी बख्शी है मैं उम्मीद करता हूँ कि इसी जिन्दगी के साथ आप हमारे साथ मौजूद रहेंगे मैं अगले शायर से सीधे सीधे मुलाकात करना चाहता हूँ और आपको यहां से 50 किलो मीटर दूर ले जाता हूँ और एक बहुत यह खुबसूरत विक्र और खुबसूरत लहजे के शायर जनाब मुनीद मुजफर पूरी चोटे भाई मुनीद मुजफर पूरी को मैं आवाज दे रहा हूँ आपको पुर्जूरत तालियों के साथ इस्तक्बाल करें बहुत यह खुबसूरत शायरी बहुत यह खुबसूरत लहजाब आप सुनेंगे मतासिर होंगे मुनीद मुजफर पूरी वालेकुबसूर देखे मैं ताज़फूर में इसलिए आपके जिम्मेदारी ज्याधा है बहुत गौर से सुने और अधाव तयरा ख्याल मेरे आस पास रहता है तो तो नही तो जमान आउदास रहता है तो तो नही तो जमान आउदास और अच्छा और तू अपने इश्क में मुझे कुछ इस तरह से मार दे तेरी नजर में तीर है जिगर के पार उतार दे दिल में कुछ हलचन हुई तेरा इशारा देखकर मैं तो आया था उठाने बे सहारा देखकर तुम मेरी मैयत को कांधा मत लगाना जाने मन मैं कहीं जिन्दा ना हो जाओ सहारा देखकर और एक घजर की शब में हर एक जखम जवां होता है हिजर की शब में हर एक जखम जवां होता है तुम छुपाते हो मगर फिर भी आयां होता है तुम को रोना है तो दीवार से लग कर रोलो तुम को आप लोगों की तवज्वा चाहता हो कि तुम को रोना है तो दीवार से लग कर रोलो आख मिलते ही महबद का गुमा होता है आहा, अरे भई, वा, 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 इधर की तजरुबा कम नहीं लग रहा है, क्या कहने, वा, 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 तुम को रोना है, तो दीवार से लग कर रोलो, आँख मिलते ही मुहबत का गुमा होता है, वा, बहुत अच्छा, क्या कहने, क्या कहने, क्या कहने, क्या क अब मुखबत में ये एसास कहां होता है और क्या जरूरी है कि हर बात बताई जाए तेज धरकन से भी कुछ राजबया होता है क्या ज़रूरी है कि आज बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, तेज धर्कण से भी कुछ राजबया होता है, और ये शेर के, इस सहे दर्दे दिल सुनाओ तुझे, इस सहे दर्दे दिल सुनाओ तुझे, इस सहे दर्दे दिल सुनाओ दिल की धर्कन को कुछ करार आए दिल की धर्कन को कुछ करार आए पास आके गले लगाओं तुझे और ये शेर बतौरे खास कि आज मैं कार लेके आया हूँ आज मैं कार लेके आया हूँ गाओं से चल शहर घुमाओं तुझे एक नजारा है दूबता सूरज जील पर और क्या दिखाऊं तुझे एक नजारा है दूबता सूरज जील पर और क्या दिखाऊं तुझे और एक नजम सुनाता हूँ उसके बाद अपने जगा लोंगा आप लोंगा से तवज्जह की दरफास है कोई किस्सा मुहबत का किताबों में लिखा जाए इदर जो लोग बैठे काभी जिन्दा दिन लज़र आ रहे हैं कि कोई किस्सा मुहबत का किताबों में लिखा जाए कोई किस्सा मुहबत का किताबों में लिखा जाए और अपना नाम ना आए तो फिर किस्सा अधूरा है वो किस्सा ही नहीं बलके किताबे भी अधूरी है मुहबत रिस्क है जो खास लोगों पर उतरता है मुहबत शबनमी कत्रा है जो ठहरा है पलकों पर मुहबत शबनमी गत्रा है जो ठहरा है पलकों पर जरासी ठेथ लगने पर ये मोटी तूर जाता है ये आखे रूठ जाती है ये दिल भी तूर जाता है जरासी ठेथ लगने पर ये मोटी तूर जाता है ये आखे रूठ जाती है ये दिल भी तूर जाता है और यहां से तबज्ज़ जाता हूँ कि तुम्हें मालूम है कि इश्ग का उन्वान है आखे महबत दीन है तो दीन का इमान है आखे महबत में सुकूने कल्ब का सामान है आखे अगर दी जीज़ जाए तो खुला एलान है आखे इन्ही आखों से बाबस्ता है सब इस्था महबत का खודה यहारगारी यूचा रहे दरजा महबत के